वहीं एक दूसरे के खिलाफ हमेशा बोलने वाले आम आदमी पार्टी और कॉंग्रिस आज दिल्ली में गटबंदन करने के लिए मीटिंग करेंगे दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कॉंग्रिस के बीच गडबंदन को लेकर आज कॉंग्रिस के एहमद पटेल और आम आदमी पार्टी के संजे सिंग के बीच बैठक होगी सूत्रों के मताविक आज की बैठक में एएपी और कॉंग्रेस के बीच नए सीरे से बाचीत होगी इस बाचीत को कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच फाइनल बाचीत माना जा रहा है बैठक में कॉंग्रेस की ओर से एहमद पटेल और आम आदमी पार्टी से संजे सिंग हिस्सा लेंगे दिल्चत्व बात ये है कि दोनों के बीच बैठकी अध्यक्ष्टा NCP नेता शर्ष पावार करेंगे अहमद पतेल ने कहा कि हम केवल दिल्ली में गटबंदन करने को तयार है हाला कि आज के बैठक से पहले कल राहुल गांधी और केजिवाल में ट्वीटर वार देखने को मिला राहुल ने ट्वीटर पर जहां यू टर्न का आरोप लगाया वहीं केजिवाल ने पूछा कौन सा यू टर्न राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि दिल्ली में कॉंग्रेस और एएपी के बीच गटबंदन का मतलब है बीजेपी की जबरदस्त हार कॉंग्रेस इसे सुनिश्चित करने के लिए दिल्ली में एएपी को चार्ज सीट देना चाह रही है लेकिन केजिवाल ने एक और यू टर्न ले लिया हमारे दर्वाजे अभी भी खुले हैं लेकिन समय बीता जा रहा है राहुल गान्दी के ट्वीट के जवाब में अरविंद केजिवाल ने भी ट्वीट किया केजिवाल ने ट्वीट करके लिखा कि कौन सा यू टर्न अभी तो बादचीत चल रही थी आपका ट्वीट दिखाता है कि गडबंदन आपकी एक्षा नहीं मात्र दिखावा है मुझे दुख है आप बयान बाजी कर रहे हैं आज देश को मोदी शाह के खत्रे से बचाना एहम है दुर्भागे के आप यूपी और अन्य राज्यों में भी मोदी विरोधी वोट बाट कर मोदी जी की मदद कर रहे हैं वहीं दिल्ली कॉंग्रेस प्रभारी PC चाको ने कहा कि अगर केज विवाल तैयार हैं तो एक घंटे में दिल्ली में गटबंदन हो जाएगा 2014 की चुनाओं में दिल्ली में साथ सीटो पर BJP ने जीत दर्ज की थी ऐसे में दिल्ली में खोई जमीन को बचाने के लिए आम आदमी पाटी और कॉंग्रेस गटबंदन की लगातार कोशिश कर रहे हैं